भागिphon की ऊश्द्री के बाद अगर किसी मासूमित्स से एक्ट्रष ने फ्रैंस का दिल जीता है तो वों रेक्ट्रिस को यौद नहीं वलकी भूमी का चावला है तेलगू और तमिल सिनिमा में अपना नाम कमाने वाली आक्ट्रिस भूमीका चावला सल्मान खान के साथ फिल्म तेरे नाम से काफी मश्रूर हुई थी भूमीका चावला बच्पन से ही एक्टिन करना चाहती थी और यहीं बजा थी कि अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद भूमीका चावला मुंबई आ गई भूमीका चावला का जन दिन है और इस खास मोके पर उनकी जिन्दगी से जुड़े कुछ है से सच आपको बताएंगे जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे भूमीका चावला एक पंजाबी परिबार से तालुक रखती है उनका जन में के सगस 1970 को दिल्ले में हुआ था उनके पिता करनल थे भूमीका चावला ने अपनी पढ़ाई लिखाई दिल्ले से की थी भुमिका चावला का असली नाम रचना चावला था भुमिका 1998 में जब मुंबई अपना सपना पूरा करने आई तो मशूर फोटोग्राफ डबुरत नानी से फोटोशूट करवाया और उन्हें एडविटाइस्मेंट में काम भी मिला भुमिका चावला ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत हिंदी नहीं बलकि साउट सिनेमा से की थी भुमिका चावला ने दुंसार में यूफ कूडुक में काम किया था हालकि ये फिल्म परदे पर काफी अच्छा रिस्पॉंस नहीं ले पाई थी लेही ना पर दूसरी फिल्म बदरी से भुमिका चावला को काफी सक्सेस में ले थी इसी के साथ तीसरी तेलगो फिल्म खुशी में भी काफी अच्छा परफोर्म करती नज़रा आई थी भुमिका चावला और इसी फिल्मों के करियर के बीच भूमी का चाबला का अफ़ेर जूनियर एंटियार के साथ शुरू हुआ था हाला के बाद में दोनों का ब्रेक अप हो गया और दोनों ने ही किसी और से शादी कर ली जिसके बाद साल 2003 में सल्वान खान के साथ फिल्म तेरे नाम में नज़राई थी भूमी का चाबला वहीं साल 2007 में अकरी बार हिंदी फिLM गानि मा फादर में नज़राई थी भूमी का चाबला जिन्होंने साल 2016 में शुषान सिंग राजपूत की बेहन की भूमी का निभाई दी वो फिल्म में में जोनी थी जिसमें भूमी का चावला ने जन्ती गुपता का करदार निभाया था इस फिल्म के बाद वो लगतार वॉलिवूड में एक्टिव है साल 2021 में भूमी का चावला हिंदे फिल्म ऑपरेशन मज्रू में नजर आने वाली है तो ये है पूरी खबर भूमी का चावला को लेकर भूमी का चावला है शुषान सिंग राजपूत की आन स्क्रीन सिस्टर एक्स दैनाइक्स रश्री की रिपरूट